हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो आज इस video में स्पर्श की बुक के chapter 6 Ab Kahan Dusre Ke Dukh Se Dukhi Hone Wale के बारे में पढ़ेंगे और इसके जो रचनाकार है वो nida fazali जी हैं। जैसे कि chapter की हेडिंग से ही हम जान चुके हैं कि अब यहाँ बात की जा रही है कि यहाँ पे ऐसे लोगों की बात की जा रही है कि जो दूसरों के दुख से दुखी नहीं होते। यानी कि पहले का समय अलग था, वहाँ पे जो लोग थे वो दूसरों के दुख से दुखी होते थे, लेकिन आज के टाइम में किसी के पास इतना समय ही नहीं है, उनके पास अपनी इतनी परेशानियां हैं कि वो कहाँ से किसी के लिए दुखी होंगे। तो लेखक ने इस पाठ में आज के आदमी की सब कुछ अपने लिए समेट लेने की जो भूख का है वो एकदम यथार्थ चित्रण हमारे सामने प्रस्तुत किया है। भूख किस चीज़ की है? पैसों की, रिसोर्सेज की, यानी हर संसाधनों की जो भूख है इंसान की वो ख़त्म नहीं हो रही है। और इस चक्कर में उसने क्या किया है, प्रकृति का दोहन करना शुरू कर दिया, प्रकृति को नष्ट करना शुरू कर दिया है, बिल्डिंग्स बना लिया है, पेड़ों को काटना शुरू कर दिया है। तो ये सब चीज़ों के बारे में यहाँ बात की जा रही है कि उसकी भूख जो है वो ख़त्म ही नहीं हो रही है और दिन प्रतिदिन बढ़ती ही चली जा रही है। इस इंसान ने अब अन्य जीवधारियों को तो इस धरती से बेदखल कर दिया है और जो दूसरे तरह के जीवधारी है, जैसे हम एक उदाहरण ले सकते हैं, जो कबूतर होते हैं पहले बालकनीज वगैरह में बैठते थे, लेकिन आजकल क्या है सब लोग नेट वगैरह लगा लेते हैं, जालियाँ लगा लेते हैं, जिससे कि वो कबूतर उस नेट में भी अंदर बालकनी में ना बैठ पाए। या जानवरों के लिए जो उनके पेड़ काटे जा रहे हैं जिनसे जो पशु पक्षी हैं उनको घोंसले नहीं मिल पा रहे हैं, तो बहुत से हमारे पास एग्जाम्पल्स हैं। और इसके साथ साथ अपनी जात को भी बेदखल करने से परहेज़ नहीं करता। अपनी जात यानी इंसान इंसान को ही बेदखल करने से भी परहेज़ नहीं करता। अगर उसको कोई प्रॉपर्टी, कोई लैंड पसंद है, अगर वो उसको खरीद सकता है या उसको छीन सकता है तो वो उससे भी नहीं हिचकिचाता, वो उसको भी पाने के लिए किसी भी हद तक गिर सकता है। उसे किसी के भी सुख दुख की चिंता नहीं है कि कौन सुखी है कौन दुखी है, उससे कोई मतलब नहीं है, सिर्फ और सिर्फ वो खुश रहना चाहिए। वह किसी के साथ सहयोग नहीं करना चाहता है। नतीजा ये हो रहा है कि जीवधारियों की नस्लें खत्म होती चली जा रही है, वह अपना अस्तित्व, अपना आशियाना छोड़कर इधर उधर भटक रहे हैं। और यहाँ तक सिचुएशन हो गई है कि पशु पक्षी जानवर जो भी है सबका जो है आशियाना उनके घर छीने जा रहे हैं, वो इधर उधर भटक रहे हैं, उनको प्रॉपर कोई रहने को जगह नहीं है और इस तरीके से हमारी प्रकृति का दोहन होता चला जा रहा है। तो यहाँ पे यही बात की जा रही है, सिर्फ सबके अंदर मैं की भावना और सबसे जो दिमागदार, जो दिमाग वाला जो जाति कही जाती है वो इंसान की कही जाती है। और इंसान जो है इतना सेल्फिश, इतना स्वार्थी हो चुका है कि अपने प्रॉफिट के लिए, अपने फ़ायदे के लिए वो किसी भी हद तक गिर सकता है, वो इन जीवधारियों को किसी भी हद तक नुकसान पहुंचा सकता है। तो आशा करती हूँ अभी तक आपको इस पाठ की जो थोड़ी सी डिटेल है, जो समरी है, वो समझ आ गई होगी इस पार्ट में है क्या। और यहाँ लेखक ने बहुत से उदाहरणों के माध्यम से हमें इस पार्ट में समझाने की भी कोशिश की। आगे हम पार्ट में पढ़ेंगे।
यही कहूँगी, video को पूरा ज़रूर देखिए अच्छे से समझने के लिए। Video अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके साथ बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलिए ताकि आपको जो है नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो बिना किसी देरी के अब हम पाठ की ओर बढ़ते हैं। चैप्टर में जो लेखक है उसने बहुत से उदाहरणों के माध्यम से समझाने की कोशिश की है कि पहले के लोग कैसे थे, उनका व्यवहार कैसा था, किस तरीके से वो एक इंसान ही नहीं अगर एक जानवर भी दुखी है तो उसके दुख से दुखी हो जाते थे। तो यह बहुत सारे उदाहरणों के माध्यम से उन्होंने समझाने की की है, अपनी माँ के माध्यम से भी समझाने की की है। तो हम इस पाठ को अच्छे से समझने की पूरी कोशिश करेंगे। यहाँ लेखक जो कहते हैं कि बाइबल के सुलेमान को कुरान में सुलेमान कहा गया है और यहाँ बताया गया है कि जो बाइबल में सुलेमान है यानी जो क्रिश्चियन धर्म है के जो पवित्र ग्रंथ है, जो पुस्तक है, वहीं मुसलमानों में जो है पवित्र ग्रंथ जो कुरान है उसमें उसको सुलेमान कहा गया है। वह ईसा से हज़ार पच्चीस वर्ष पूर्व के बादशाह थे, यानी वो ईसा पूर्व से 1025 के पहले के बादशाह थे। वह इंसानों के साथ साथ पशु पक्षियों की भाषा भी समझते थे। और यहाँ बताया जा रहा है कि जो भी सुलेमान था या सोलोमन था वो इंसानों की भाषा तो समझते ही थे, साथ ही साथ पशु पक्षियों की भाषा को भी जानते थे। एक बार वह अपने दल के साथ कहीं जा रहे थे तो रास्ते में चींटियां उनके घोड़ों के टापों से डरकर अपने घरों में चली गई, छिप गई, बिलों में छुप गई कि अगर मान लीजिए चींटियां जा रही हैं और घोड़े की टापें उन पर पड़ेंगी तो वो मर जाएंगी, तो इस डर से वो जो चींटियां हैं वो छिप गई। सुलेमान ने चींटियों से कहा, घबराओ मत, मैं किसी के लिए मुसीबत नहीं हूँ, सबके लिए मोहब्बत हूँ। यह कहकर वह अपनी मंजिल की ओर बढ़ गए। और यहाँ पे जो सुलेमान जी थे वो चींटियों की भाषा को समझते थे, चींटियों के व्यवहार को, जैसे कि हम जान ही चुके हैं कि जो सुलेमान थे वो जानवरों की और सभी की जीवधारियों की भाषा को समझते थे। तो उन्होंने उनको समझाया कि मुझसे डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं कोई आ, मतलब मुसीबत नहीं हूँ, मैं मोहब्बत हूँ और मैं तुम लोगों का ध्यान रखूँगा। और ये कहकर वो अपने मार्ग की ओर बढ़ गए। अब एक और अन्य उदाहरण हम देख लेते हैं कि सिंधी भाषा के एक महाकवि शेख अयाज ने अपनी आत्मकथा में लिखा है कि एक दिन उनके पिता कुएं से नहाकर लौटे तो माँ ने उनके लिए भोजन परोसा। वे एक चोटा को देखकर खड़े हो गए। चोटा यानी जो चींटी से बड़े साइज में होता है उसको कहते हैं चोटा या चीटा। वे बोले, मैंने एक घर वाले को बेघर कर दिया है, उस बेघर को कुएं पर छोड़ने जा रहा हूँ। यहाँ पे ह्यूमैनिटी की बात की जा रही है, इंसानियत की बात की जा रही है कि किस तरीके से जो एक व्यक्ति है वो कुएं पे नहाने गया है और उसके साथ जो है एक जो कीट है वो साथ आ गया है और वो खाना छोड़कर उसको उसके घर तक छोड़ने जा रहे हैं। यहाँ तो आज के टाइम में कोई अंधा भी रोड पे चल रहा हो तो लोगों को लगता है क्यों टाइम वेस्ट करें, इतनी जल्दी में लोग बाग होते हैं कि वो वहाँ से निकल जाते हैं उसको इग्नोर करके। तो यहाँ पे बात की जा रही है कि चीटा, चीटे को तो हम कुछ भी नहीं समझते, चींटी कीट पतंगों को, और वो एक छोटे से जो चीटा है, जो चोटा है उनके साथ आ गया, उसको घर छोड़ने जा रहे हैं।
बाइबल और दूसरे पावन ग्रंथों में नूह नामक पैगंबर का जिक्र मिलता है। अब यहाँ पे पवित्र ग्रंथों की बात की जा रही है कि बाइबल और दूसरे जो भी और अन्य पवित्र ग्रंथ है उसमें नूह नामक एक पैगंबर का जिक्र मिलता है। और नूह ने एक बार एक घायल कुत्ते को दुत्कारते हुए कहा, दूर हो जा गंदे कुत्ते। कुत्ते ने जवाब दिया, ना मैं अपनी मर्जी से कुत्ता हूँ, ना तुम अपनी पसंद से इंसान हो। हम सभी को एक ही ने बनाया है। नूह उनकी बात सुनकर काफी देर तक रोते रहे। और यहाँ पर एक अन्य उदाहरण के माध्यम से समझाया गया है कि जो एक पैगंबर थे, जब उन्होंने कुत्ते को दुत्कारा और कुत्ते ने जवाब दिया, उन्होंने कहा मैं अपनी मर्जी से कुत्ता नहीं बना और ना ही तुम अपनी इच्छा से इंसान बनो, जिसने भी बनाया है वो ईश्वर ने बनाया है और उस पर हमारा कोई जोर नहीं है। और जब नूह ने वो बात सुनी तो सारी ज़िंदगी उनको उस बात का इतना गिल्ट रहा, उनके अंदर की इंसानियत इस कदर जाग हो जाग गई, वो सारी ज़िंदगी ही रोते हुए उन्होंने अपना जीवन व्यतीत किया। एक और उदाहरण है कि महाभारत में कुत्ते ने ही युधिष्ठिर का साथ अंत तक दिया था, बाकी सब तो साथ छोड़कर भाग गए थे। और यहाँ पे बात की जा रही है कि जो कुत्ता है वो कितना वफादार होता है। आप लोग देखो, अगर आपके घर में भी आप लोगों ने अगर कुत्ता पाल रखा है और अगर घर पे कोई आता है या जिसने उस कुत्ते को पाल रखा वो आता है तो वो उसको पहले से ही पता चल जाता है और वो उसको प्यार करने लगता है। कुत्तों का तरीका अलग होता है, वो पूंछ हिलाने लगते हैं, वो चाटने लगते हैं, अन्य अन्य तरीकों से वो जो है अपना प्यार व्यक्त करते हैं। तो यहाँ पे इंसानियत की भी बात की जा रही है कि जो इंसान है इतना स्वार्थी हो चुका है, वो जो है सभी जीवधारियों को, कुछ भी हो, जानवर हो या पक्षी हो, समुद्र में रहने वाले, पानी में रहने वाले जीव जंतु हो, वो किसी को नहीं छोड़ता। यहाँ तक कि वो अपनी ही जो जात के लोग हैं, यानी जो इंसान है, उनको भी अपने फ़ायदे के लिए उनको भी नुकसान पहुँचा सकता है। यह दुनिया अस्तित्व में कैसे आई? अब ये सबसे बड़ा प्रश्न उठता है, ये दुनिया आई कैसे, कैसे इसकी पहचान बनी? इस प्रश्न का उत्तर विज्ञान और धर्म ग्रंथ अपने अपने ढंग से देते हैं और सभी जो साइंटिस्ट है, जो साइंस है और जो धर्म ग्रंथ है, अपने अपने तरीके से इसका उत्तर देते रहते हैं। यह धरती किसी एक की नहीं है, यह धरती सिर्फ इंसानों की नहीं है। इसका मतलब यह है, पहले पूरा संसार एक परिवार के समान था जो अब टुकड़ों में बंटकर एक दूसरे से दूर हो चुका है। बढ़ती जनसंख्या ने समुद्र को पीछे सरकाना शुरू कर दिया है, पेड़ों को रास्ते से हटाना शुरू कर दिया है। प्रदूषण के कारण पक्षी बस्तियों से भाग रहे हैं, मौसम चक्र गड़बड़ा रहा है, प्रकृति की सहन शक्ति की भी एक सीमा है। बिल्डर समुद्र को पीछे धकेल कर उसकी ज़मीन को हथियार रहे हैं। जैसे कि हम देखते ही रहते हैं उदाहरण जो है, जैसे हम हिल स्टेशंस वगैरह घूमने जाते हैं तो पहाड़ों को काट काट कर किस तरीके से रोड बनाए जा रहे हैं, उन छोटे छोटे पहाड़ों पे काट कर छोटे छोटे माचिस के डिब्बे की तरह जो है होटल्स बनाए जा रहे हैं, बिल्डिंग्स बनाई जा रही है, ताकि जो यात्री है, जो पर्यटक है, जो टूरिस्ट है, वहाँ आकर रह सके, स्टे कर सके।
तो प्रकृति के साथ छेड़छाड़ की जा रही है। इससे क्या हो रहा है, आजकल आप देख ही रहे हैं हिमाचल वगैरह में कितना ज़्यादा जो है बाढ़ की स्थिति, बादल फट रहे हैं, बारिश हो रही है, जिसकी वजह से जो पहाड़ है लैंडस्लाइड हो रही है, पहाड़ सरक रहे हैं अपनी जगह से, घर जो है टूट रहे हैं। तो प्रकृति के साथ छेड़छाड़ करेंगे तो कुछ ना कुछ तो हमें भी खामियाजा भुगतना ही पड़ेगा। आगे लेखक जो है धर्म के माध्यम से बताता है कि किस तरीके से धर्म के माध्यम से जो लोगों में है प्रकृति से और जो जीवधारी उनसे प्यार करना सिखाया जाता है। जैसे हम देखते हैं हिंदू ग्रंथ में भी देखते हैं कि चींटियों को दाना खिलाएंगे तो ये पुण्य मिलेगा, हमें पेड़ों पे दीपक जलाना चाहिए, जल चढ़ाना चाहिए, है ना। तो ये कितनी सारी चीज़ें हैं, मतलब धर्म के माध्यम से भी लोगों को प्रकृति के साथ जोड़ने की कोशिश की गई है। और यहाँ पे जो है लेखक अपनी माँ के भी उदाहरण देते हैं कि उनकी माँ कहती थी कि सूरज ढले आंगन के पेड़ों के पत्ते मत तोड़ो, वो रोएंगे। कि जब दिन ढल जाता है, जब शाम हो जाती है, सूरज ढल जाता है तो पेड़ों के पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए, वो रोते हैं। दिया बत्ती के वक्त फूल मत तोड़ो, वह बद्दुआ देते हैं। और जब पूजा पाठ का समय हो उस समय फूल नहीं तोड़ने चाहिए। नदी पर जाओ तो उसे सलाम करो, वह खुश होता है। कबूतरों को मत सताओ, वह हजरत मोहम्मद के अजीज है। यानी एक तरीके से धर्म को जोड़कर जो है प्रकृति के साथ इंसान का संबंध जोड़ने की कोशिश की गई है। लेखक बताता है कि ग्वालियर में उसका एक मकान था, दालान में दो रोशनदान थे और जो उसके पुराने घर की वो बात कर रहा है वहाँ पे दो रोशनदान थे, उसमें कबूतर के जोड़े ने घोंसला बना लिया था। बिल्ली के उचकने से एक अंडा टूट गया। माँ ने दूसरे अंडे को बचाने के प्रयास में दूसरा अंडा तोड़ दिया। यानी वो एक कबूतर का अंडा तो बिल्ली ने आ, आ, कुछ छेड़छाड़ की, उचकी तो वो जो है एक अंडा टूट गया। माँ जो थी दूसरा अंडा बचाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन बचाते बचाते वो दूसरा अंडा भी फूट गया। तो उससे क्या हुआ, उसकी माँ को गिल्ट हुआ कि वो तो बचाना चाह रही थी और वो टूट गया। और उसने उसका प्रायश्चित कैसे किया, पूरा दिन भूखा रहकर। अब लेखक कुछ बदल गया है, लेखक बदल गया है यानी अब सब कुछ बदल गया है। अब लेखक मुंबई के वर्सोवा इलाके में रहता है और यहाँ समुद्र के किनारे लंबी चौड़ी बस्ती बन गई है। बस्ती ने परिंदों का घर छीन लिया है। लोगों के घरों में कबूतर अपना घोंसला नहीं बना सकते। क्यों? लोगों ने बड़ी बड़ी जालियां लगा ली है कि कबूतर आके उनको परेशान ना करे। उनके आने से खिड़की को बंद कर दिया जाता है। खिड़की के बाहर कबूतर उदास बैठे रहते हैं। अब कोई किसी के दुख को समझता और ना बांटता है। आज के टाइम में इंसान को इंसान का दुख बांटने का टाइम नहीं है। यहाँ तो हम बात कर रहे हैं पशु पक्षियों, जानवरों के साथ दुख बांटने के। मैं ये नहीं कह रही सब लोगों के अंदर इंसानियत ख़त्म हो चुकी है, कुछ लोगों में इंसानियत अभी भी बरकरार है, लेकिन जो मेजॉरिटी की यहाँ पे बात की जा रही है कि किस तरीके से एक टाइम जितना भी अच्छा इंसान हो, एक टाइम तो ऐसा आएगा ही कि वो कहीं ना कहीं किसी न किसी के साथ कुछ गलत कर ही जाएगा, जानकर भी नहीं तो अनजाने में ज़रूर। तो यहाँ पे ये जो पार्ट है इंसानियत के ऊपर ही है, इंसान की जो स्वार्थ परख शैली है, किस तरीके से वो प्रकृति का दोहन कर रहा है, जीवधारियों को परेशान कर रहा है, उनके घर छीन रहा है। तो उस तरीके से ये पूरा पाठ जो है यहाँ दिखाया गया है कि लोगों के पास किसी का दुख बांटने का भी आज के समय टाइम में समय नहीं है। तो आशा करती हूँ पाठ आपको आसानी से समझ आया होगा। और भी किसी तरह की अगर आप वीडियोस चाहते हैं तो कमेंट करके बताइए, video ज़रूर मिलेगी। Video अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए व दोस्तों के साथ शेयर करना न मत भूलिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलिए। धन्यवाद।